नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज इस कार्यक्रम में आप भी मेरे साथ चलिए अमृतकाल की सैर करने के लिए। करना कुछ ज्यादा नहीं, बस खबरों को ध्यान से देखते हुए लगातार फील गुड करना होगा, बीच-बीच में बोलना होगा, वाह मोदी जी वाह, मोदी जी हैं तो मुमकिन है, हम तो बन गए विश्वगुरु। निश्चित तौर पर यह संगोल युग है। नई संसद में लगा राजदंड, संविधान के ऊपर मंडराता संगोल, और ऐसे में प्रधानमंत्री के खास सलाहकार, आर्थिक सलाहकार परिषद के चेयरमैन साहेब विवेक देबरॉय ने जो फरमाया कि संविधान बदलने की जरूरत है, और पहले ही सदन के भीतर भारतीय दंड संहिता, इंडियन पिनल कोड को बदलकर भारतीय न्याय संहिता करने की तैयारी हो गई। लेकिन अमृत काल में सिर्फ इससे भक्त खुश होंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। कुछ खास है अमृतकाल की आज की सैर। चलिए, इस अमृतकाल की सैर के दौरान सबसे ताजा राह खोली है उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने। और वाकई जो फरमान जारी किया है, उस फरमान को अगर भारत के चंद्रयान मिशन के संग-संग देखा जाए, क्योंकि दोनों ही उड़ान भर रहे हैं, तो बिल्कुल अलग ही नजारा दिखाई देता है। उत्तर प्रदेश के डीजीपी विजय कुमार ने ऐतिहासिक सर्कुलर जारी किया है। सबको पढ़ना चाहिए, सारे भारतीय नागरिकों को पढ़ना चाहिए, और खास तौर से जो लोग विज्ञान में और तर्क में विश्वास रखते हैं उन्हें तो जरूर इसका पाठ करना चाहिए। मुझे लगता है आने वाले दिनों में तमाम स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज में इसका पाठ होगा ही। इसके मुताबिक हिंदू पंचांग के अंधेरे पक्ष यानी कृष्ण पक्ष के दौरान अमावस्या की तिथि से एक सप्ताह पूर्व और एक सप्ताह बाद रात के समय अपराध की अलग घ-, ज्यादा घटनाएं होती हैं। इसमें वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों से कहा गया है, पूरे उत्तर प्रदेश के पुलिस अधिकारियों से कहा गया है कि वे सब सारे के सारे लोग हर महीने इस पीरियड का खास तौर से विश्लेषण करें।
और कोई चूक ना हो जाए, इसलिए इस सर्कुलर के साथ हिंदू पंचांग की एक प्रति भी संलग्न है, यानी भेजी गई है। और तो और अगले तीन महीनों की अगस्त, सितंबर, अक्टूबर की तारीखें भी बता दी गई हैं और यह भी कह दिया गया है कि इन तारीखों के इर्द गिर्द अपराध का विश्लेषण किया जाए, क्योंकि जय हो उत्तर प्रदेश के बुलडोजर राज की, वह अब यहाँ पहुँच गया है विज्ञान को रसातल में डालकर कि दरअसल यह सारा दोष अमावस्या का है, यह सारा दोष उस चाँद का है जिस दिशा में चंद्रयान तेजी से बढ़ा जा रहा है, भारत का चंद्रयान। और शायद जिस समय चंद्रयान उतरेगा, पहुंचेगा चाँद पर, तब शायद हो सकता है एक नया सर्कुलर भी आ जाए जिसमें इस बात का आग्रह हो मोदी जी से, केंद्र सरकार से कि ऊपर से ही चाँद के बढ़ने और घटने की और अपराध के बढ़ने और घटने की महिमा का कोई विश्लेषण बिल्कुल यूनिक होगा जनाब, भारत का इसमें मेड इन इंडिया होगा। और तो और इस बात की भी आशंका, संभावना जताई जा रही है कि एनसीआरबी का, जी हाँ, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का अगला जो आंकड़ा आएगा, अगला जो डेटा आएगा, उसमें भी कृष्ण पक्ष के हिसाब से काउंटिंग होगी कि अपराध कब बढ़ा और कब घटा। है ना फील गुड? यह अमृतकाल है। विज्ञान और तर्क गए पानी लेने, और ऐसे में चंद्रयान चाँद तक का सफर तो पूरा कर ही रहा है। दोस्तों, अमृतकाल का एक और फील गुड, ज्यादा दूर जाने की जरूरत आपको और हमको पड़ेगी नहीं, बस देश की राजधानी। अभी तक देश की राजधानी के बगल में यानी गुड़गांव, नूह, मेवात में नफरती ब्रिगेड अपना तांडव करती दिख रही थी, और तब तक बहुत से लोग जो देश की राजधानी दिल्ली में रहते हैं वे सब राहत की सांस ले रहे थे कि चलो पड़ोस में घर जल रहा है, पड़ोस में ये लोग दंगा फसाद करने के लिए सड़कों पे उतरे हैं, हमें तो तसल्ली है सानू की। लेकिन जैसा होता है, जैसा होना चाहिए, विधि के विधान में लिखा था कि यह नफरती भीड़ देश की राजधानी दिल्ली में भी पहुंचेगी और अपना जलवा दिखाएगी। राजधानी दिल्ली में जीटीबी नगर में एक थाने को डेढ़ से दो घंटे तक इसी तरह की भीड़ ने घेरे रखा। वजह, इस थाने में लोग पहुँचे थे, चर्च के पास्टर और अन्य लोग, एक एफआईआर लिखाने।
वे शिकायत करने पहुँचे थे दिल्ली पुलिस के पास कि 20 अगस्त को, यानी रविवार के दिन, ताहिरपुर में सियान प्रार्थना भवन में, जिस समय प्रार्थना चल रही थी, ईसाई धर्म में मानने वाले लोग प्रार्थना कर रहे थे, उस समय तकरीबन साढ़े दस से ग्यारह के समय चर्च में एक उपद्रवी भीड़ घुसती है, जय श्री राम का नारा लगाती है, हिंदू राष्ट्र बनाएगा का नारा लगाती है और जो खबरें प्रकाशित हुई हैं उनके मुताबिक घटना के चश्मदीद गवाह ने बताया कि ये लोग, वो लोग जो प्रार्थना कर रहे थे उन्हें डराते धमकाते हुए बोल रहे थे कि ये देश अब धर्मनिरपेक्ष नहीं रहा है, कानून बदल गया है और कहने की जरूरत नहीं, आप सब जानते हैं ये सारे के सारे लोग तलवारों, लाठियों और डंडे से लैस थे। यह वाकई अमृतकाल है और ठीक 20 तारीख को ही जंतर मंतर में हिंदू सेना का एक आयोजन होता है। और देखिए विडंबना, हेट स्पीच के नाम पर दिल्ली पुलिस इसे रोकती तो है बीच में, लेकिन तब तक हेट स्पीच देने वालों का मकसद, एजेंडा पूरा हो जाता है, किसी के खिलाफ अभी तक एफआईआर नहीं होती है। ये तमाम लोग देश की राजधानी में पहुँचते हैं और चाहते हैं कि नूह पे जो हिंसा हुई उस पर और ज्यादा सांप्रदायिक ध्रुवीकरण किया जाए। और देखिए ये दोनों घटनाएँ बता रही है कि देश की राजधानी दिल्ली में किस तरह का अमृतकाल चल रहा है, नफरती ब्रिगेड को किस तरह की छूट मिली हुई है। दोस्तों, इस अमृतकाल में, इस अमृतकाल के फीलगुड की एक खास बात है कि इसमें सब बराबर नहीं हैं। कुछ खास हैं, कुछ ऊपर हैं, कुछ नीचे हैं, कुछ के लिए कानून कुछ। ताज़ा मिसाल, भारतीय जनता पार्टी के पंजाब गुरदासपुर से सांसद हैं नामचीन सिने अभिनेता सनी देओल, जिनकी गदर टू कोहराम मचाने के लिए, जिस पर कोहराम मचाने के लिए भक्तों की पूरी टोली तैयार है, उन पर सिर्फ छप्पन करोड़ रुपए का लोन न चुकाने का मामला सामने आया। बैंक ऑफ बड़ौदा ने ई ऑक्शन की नोटिस भी लगा दी, हंगामा मचा और बैंक ने तुरंत ही ई ऑक्शन को रोक दिया। वजह बताई तकनीकी गड़बड़ियाँ। अब तकनीकी गड़बड़ियाँ क्या हैं यह तो विपक्ष पूछ रहा है, लगातार जानने की कोशिश कर रहा है कि ऐसी कौन सी तकनीकी गड़बड़ हुई जिससे बैंक ने ई ऑक्शन की पूरी की पूरी प्रक्रिया को रोक दिया। लेकिन भक्तगण जो हैं, जो देशभक्ति पर गदर मचाने के लिए तैयार थे, उनको एक बहुत बड़ी राहत मिली। और यहाँ जिक्र खाली इस बात का कि 2018 से लेकर अब तक बैंक ऑफ बड़ौदा ने पैंतीस हजार करोड़ रुपए, जी हाँ ध्यान से सुनिए, पैंतीस हजार करोड़ रुपए उन भारतीयों से वसूले जिन्होंने अपने खाते में न्यूनतम राशि नहीं रख पाए या कुछ टेक्निकल और थोड़ी बहुत गड़बड़ी थी। लेकिन यह छप्पन करोड़ रुपए बहुत भारी पड़े इसकी वसूली। अब क्या कनेक्शन है, यह तस्वीर काफी बता रही है। सनी देओल के ई ऑक्शन को रुकने और उसकी पूरी की पूरी क्रोनोलॉजी को समझने के लिए यह फोटो काफी है। वैसे भी सब बराबर नहीं है, सब बराबर हो नहीं सकते। इस अमृतकाल में इसके लिए अनगिनत घटनाएं हैं। हाल की एक और घटना, क्योंकि वो भी ताल्लुक रखती है भारतीय जनता पार्टी के सांसद बृजभूषण शरण सिंह से। याद है ना, वही सांसद जिन पर आरोप लगाया था देश का मान बढ़ाने वाली महिला पहलवानों ने कहा था कि इस शख्स ने यौन शोषण किया। और देखिए ना, देश का कानून है, सब कुछ है, लेकिन भाजपा के सांसद खुले घूम रहे हैं। और फिर सनी देओल तो वैसे भी खास हैं, वे गदर टू जो लेकर आए हैं। इस अमृतकाल का, इस अमृतकाल की सैर का पूरा नजारा तब तक नहीं होगा जब तक कुछ इन साजिशों पर हम बात नहीं करेंगे। मिसाल के तौर पर देखिए, छोटी सी खबरें लगती हैं, लेकिन इनकी चोट और पूछ और पहुंच दूर तक है। उत्तर प्रदेश में भाजपा के नेता घोसी से दारा सिंह, उनका चुनावी कैंपेन, उन पर स्याही फेंका जाना और फिर जिसने फेंकी वह खुद जाता है सरेंडर करने थाने और कहता है कि नेताजी का ग्राफ ठीक से ऊपर नहीं उठ रहा था, इसलिए खुद उन्हीं के लोगों ने कहा कि उन पर स्याही फेंक दी जाए।
बीजेपी नेता प्रिंस यादव हैं, वही सब कहे कि तुम बिक दो, हम लोग का चुनाव फंस रहा है।
हाँ।
इसी वजह से मैंने सियाही फेंक दिया, वो लोग कहे कि हम बचा लेंगे।
और दूसरा मामला मध्य प्रदेश इंदौर से, वहां 15 अगस्त को भारतीय जनता पार्टी तिरंगा यात्रा निकालती है। पेट्रोल बम फेंके जाते हैं इस तिरंगा यात्रा पे, बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक विद्वेष फैलाने की साजिशें होती हैं और जो ट्रोल आर्मी है वे लगातार मुसलमानों को निशाने पे लेती है। तीन लड़के पकड़े जाते हैं, मध्य प्रदेश की पुलिस ही पकड़ती है। तीनों लड़के हिंदू, विजय मालवीय, प्रका-, राकेश, अ, प्रजापत और तीसरा शख्स जो फरार है, जिसका नाम पुलिस ने बाहर किया है, वह है घनश्याम नायक।
उनमें से दो युवकों को अभी राउंड अप किया गया है, जिनमें एक का नाम है विजय मालवीय, पिता राजू मालवीय, निवासी जयश्री नगर। दूसरे आरोपी का नाम है राकेश, पिता मोहनलाल प्रजापत, व्यास नगर। इन दोनों का भी अभिरक्षा में लिया गया है और इनसे पूछताछ की जा रही है।
तीसरा आरोपी जी।
सुपारी लेने के बाद ऐसा सुपारी लेने के बाद सामने।
सर एक मिनट तीसरा आरोपी कौन है?
सर तीसरा आरोपी कौन है सर? क्या नाम है उसका?
तीसरे आरोपी का नाम घनश्याम, इसके पिताजी का नाम अभी क्लियर नहीं हो पाया है, घनश्याम नायक इसका नाम सामने आया है, नवीन नगर निवासी बताया गया है।
पूछताछ में।
अब देखिए ये कॉन्स्पिरेसी और इस कॉन्स्पिरेसी से जुड़ी ये खबरें। दोस्तों, अमृतकाल की छवियाँ तो अनंत हैं, कुछ चुनकर आपके लिए लाए हैं। यह तस्वीर है आईपीएस प्रभाकर चौधरी की, जिन्होंने हिम्मत दिखाई बरेली में कांवड़ियों को दंगा करने से रोका और अमृतकाल की जय जय तीन घंटे के भीतर ट्रांसफर। और ये दूसरी तस्वीर है मोहम्मद इमरान रजा की। हरियाणा में जिस तरह से नफरती ब्रिगेड अपना दबदबा बना रही है, उसमें गाँव में मुसलमानों के प्रवेश पर रोक का जो नफरती फरमान था रेवाड़ी के सरपंचों का, उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया, दो दिन के भीतर ट्रांसफर। यह महिमा सिर्फ और सिर्फ अमृतकाल में ही संभव है, है ना? अमृतकाल का जो गुलदस्ता हम आपके लिए सजा के लाए हैं, उसमें एक खबर यह भी है। उत्तर प्रदेश के सीतापुर में एक दंपत्ति की, अब्बास और कमरुल निसा की, उनके पड़ोसियों ने पीट पीट कर हत्या कर दी। वजह, इन्हें उनके बेटे से नफरत थी, गुस्सा था, क्योंकि जो आरोप लगाया वह यह कि वह समाज की एक लड़की को लेकर बाहर चला गया, लिहाजा समाज ने उनकी हत्या कर दी। और गुजरात की बात ना करें तो फिर अमृतकाल कैसा? गुजरात के मेहसाना में एक स्कूल में एक मुस्लिम लड़की टॉप करती है। 15 अगस्त को सेलिब्रेशन होता है, लेकिन जिसने टॉप किया उसका नाम नहीं पुकारा जाता, जो नंबर 2 पर है उसका नाम पुकारा जाता है, वह स्टेज पर आती है और उसको सम्मानित किया जाता है। वजह क्या बतानी पड़ेगी? अमृतकाल, गुजरात, एक मुस्लिम लड़की को कैसे सम्मान दिया जाएगा? दोस्तों, अमृतकाल की सैर या अमृतकाल की अनगिनत छवियाँ टकराती हैं जमीन में अनगिनत प्रतिरोध की छवियों से, तस्वीरों से, खबरों से। इसमें सबसे पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी की जो लेह लद्दाख यात्रा है, वह दूसरे ढंग से एक तस्वीर दे रही है कि लोकतंत्र को बचाने की जो चाह है, जो राह है, वह किस तरह से रंग बिरंगी है और किस तरह से जोश से भरी हुई है। राहुल गांधी जब पहुँचते हैं लेह लद्दाख, बाइक की सवारी करते हैं और साथ ही साथ सवाल उठाते हैं सीधे सीधे मोदी सरकार से कि वे चीन द्वारा जो जमीन पे अतिक्रमण किया जा रहा है इसे लेकर चुप क्यों है, तो दूसरे ढंग की एक सकारात्मक छवि उभरती है।
हाँ, नहीं, यहाँ पे तो सब लोग कह रहे हैं कि चाइना की सेना घुसी है और इनकी जो पहले जो ग्रेजिंग लैंड होती थी वो ले गए हैं, वहाँ ये जा नहीं सकते हैं। तो यहाँ तो क्लियरली सब लोग कह रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा एक इंच ज़मीन नहीं गई, मगर वो सच नहीं है। तो ये तो यहाँ आप किसी से भी पूछ लीजिए, वो आपको बता देंगे। इन्होंने अंग्रेजी में सवाल पूछा था कि हम यहाँ क्यों आए। भारत जोड़ो यात्रा के समय हमें लद्दाख जाना था, मगर लॉजिस्टिकल कारणों से हम नहीं आ पाए। तो मैंने सोचा कि लद्दाख का थोड़ा डिटेल्ड मैं टूर करूं, इसलिए हम पैंगोंग आए हैं, नुब्रा जा रहे हैं, कारगिल जाएंगे, ले गए, और जो जनता के दिल में जो है उसको सुनेंगे।
और इसी से मिलती जुलती छवि उभरती है We-20 से। जी हाँ, We-20, जो जी ट्वेंटी आपको देश भर में दिखाई दे रहा है, चमकता हुआ, लोगों को अपनी जगह से हटाता हुआ, रेहड़ी वालों को किनारे करता हुआ, उसके बरक्स देश के 70 संगठनों ने We-20 का आयोजन किया और ऐलान किया कि जमीन पर जमीनी जो मुद्दे हैं, आम भारतीय नागरिकों के जो मुद्दे हैं, उन्हें लेकर वे लड़ाई लड़ने को तैयार हैं। यह अलग बात है कि इस We-20 से दिल्ली पुलिस बहुत परेशान हुई और आखिरी 2 दिन यानी 19 और 20 को जिस तरह से उसने इसे रोकने की कोशिश की, थामने की कोशिश की, लेकिन हम सब जानते हैं ऊर्जा का सिद्धांत, यहां से जो सकारात्मक ऊर्जा निकली वह निश्चित तौर पर अमृतकाल की अनगिनत छवियों से टकराते हुए लोकतंत्र को बचाने के लिए आगे बढ़ रही है। शुक्रिया।